Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आप अपने मोबाइल में एक snapchat Me Do Account Kaise Chalaye सकते हैं, तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कि अभी मेरे snapchat में एक अकाउंट है जो पहले से लॉगिन है। यहां पर मैं इस आईडी को यूज कर रहा हूं और मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप snapchat की दूसरी आईडी को भी इसमें यूज कर सकते हैं, चला सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में snapchat को ओपन कर लेना है। snapchat के ओपन होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस है जो शो हो जाएगा। उसके बाद आपको ऊपर में प्रोफाइल पे क्लिक कर देना होगा। प्रोफाइल के ओपन होने के बाद आपको ऊपर में सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग के ओपन होने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना होगा, जहाँ पर लॉग आउट का ऑप्शन है जो शो होगा, तो इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ से इस अकाउंट को लॉग आउट कर देना है। लॉग आउट पे क्लिक करते ही आप snapchat से बाहर आ जाइएगा। तो अभी जो अकाउंट आप यूज़ कर रहे थे आपको यहाँ पर शो होगा, तो आपको इसे रिमूव कर देना है और इसके बाद फिर से आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद अभी आपका पहले का जो यूज़र नेम है यहाँ पर शो करता है, तो आपको इसे हटाना है। और इसके बाद आप snapchat में जो दूसरी आईडी को यूज़ करना चाहते हैं, जो दूसरी आईडी को चलाना चाहते हैं, आपको उसका यूज़र नेम है या फ़ोन नंबर है जो टाइप कर लेना होगा। तो अगर आपको पासवर्ड याद है तो आप पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो आपको फॉरगेट योर पासवर्ड है इस पर क्लिक कर देना है और इसके बाद आपको बाई फ़ोन पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना होगा। आपके इस नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा और आपको यहाँ पर ओटीपी वेरिफिकेशन है जो कर लेना होगा और इसके बाद आपका snapchat पर वो अकाउंट है जो लॉगिन हो जाएगा। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से एक snapchat पर अपने दो अकाउंट को यूज़ कर सकते हैं और उसे चला सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा।